Hello guys, welcome to my channel S S C knowledge. Guys, अभी अभी एक गुड न्यूज़ आ रहा है जो कि S S C C H S L दो हज़ार अठारह में जो कैंडिडेट डी वी के लिए सिलेक्टेड हो चुके हैं उन लोगों के लिए है। देखिए, कल ही मैंने बताया था S S C C H S L दो हज़ार अठारह का डी वी का शेड्यूल जल्द जारी हो जाएगा, क्योंकि कल के डेट में फेज सेवन पोस्ट का जो सिलेक्शन पोस्ट होता है उनका डी वी का शेड्यूल जारी हुआ था ईस्टर्न जोन में, और आज की डेट में आपका S S C C H S L दो हज़ार अठारह का डी वी का डेट जारी हो चुका है सिर्फ और सिर्फ ईस्टर्न जोन के लिए। बाकी जोन का कब आएगा वो मैं आपको आगे बताता हूँ, लेकिन ईस्टर्न जोन में आपको ये आपको मेन जो वेबसाइट है वहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। ईस्टर्न जोन का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक यहाँ पर दिया गया है, S S C E R dot org पर आपको जाना पड़ेगा। यहाँ पर जाते आपको जो है मिल जाएगा ईस्टर्न जोन का शेड्यूल वगैरह मिल जाएगा डी वी का। अब देखिए, जो लोग ईस्टर्न जोन से फॉर्म फिलअप किए थे या जो लोग ईस्टर्न जोन से सिलेक्टेड है उन्हीं का आपका डी वी होगा। कहाँ पर होगा, यहाँ पर एड्रेस, पूरा एड्रेस यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर आपको पहुँचना है। और यहाँ पर यह भी कहा गया है कि आपका कोई भी रिक्वेस्ट वगैरह नहीं माना जाएगा कि अगर मान लीजिए कि आप जो शेड्यूल है उस टाइम पे अगर रिपोर्ट नहीं करते हैं तो आपको जो है कैंसिल कर दिया जाएगा, आपका डी वी कैंसिल कर दिया जाएगा। तो ये भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी कहा गया है कि आपका कॉल लेटर जो है बाय पोस्ट नहीं जाएगा, आपको रीजनल वेबसाइट से मिल जाएगा। अभी देखिए आपका एडमिट वगैरह नहीं आया है, जो कॉल लेटर है डी वी से लगभग दस से सात दिन पहले आपको मिल जाएगा, यानी कि आपका डी वी जब होगा, आपका जो डेट आपको मेंशन होगा उससे सात नहीं तो दस दिन पहले आप लोगों को मिल जाएगा। अब डी वी कब से है चलिए आपको दिखाता हूँ। कल, कल ही डेट में जो कल का डेट में जो फेज सेवन पोस्ट के लिए आया था उसका डी वी होने जा रहा था फर्स्ट जुलाई। तो मेरा कहना था कि भाई दस जुलाई के आसपास आप लोग का डी वी हो जाएगा मिड जुलाई, लेकिन देखिए उससे भी पहले ये लोग कर रहे हैं। मतलब आप सोच सकते हैं एस एस सी पूरा अब जो है S S C C H S L पे उनका फोकस है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत डिले हो चुका है सी एच एस एल दो हज़ार अठारह का वैकेंसी। अब देखिए दो हज़ार उन्नीस का मेन्स मेन्स का रिजल्ट भी आने वाला है, उसका भी टाइपिंग वगैरह करना पड़ेगा, तो दोनों को साथ लेना ले जाना इनके लिए पॉसिबल नहीं होगा। इसीलिए सी एच एस एल दो हज़ार अठारह को ये लोग जितना जल्दी हो सके ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक बहुत अच्छी बात है कि चलो कम से कम पॉजिटिवली ये लोग सी एच एस एल दो हज़ार अठारह के लिए सोच रहे हैं। तो चलिए डेट देखिए, दो जुलाई से यानी कि फर्स्ट जुलाई में आपका फेज सेवन पोस्ट का डी वी होगा, उसके अगले दिन ही आपको जो है सी एच एस एल का डी वी होगा। बहुत अच्छी बात है कि चलो कम से कम कोई भी इन्होंने डिले वगैरह नहीं किया, कोई भी सोचने के लिए ज़्यादा टाइम वगैरह नहीं लिया। कल ही मैंने कॉल किया था तभी उन्होंने बता दिया था कि जल्द आपको इन्फॉर्म करेगा। तो भाई इतना जल्द करेगा मैंने भी आपको जो है उम्मीद नहीं किया था कि इतना एस एस सी काम फर्स्ट करेगा। तो चलिए देखिए आपका बैच वाइज आपको बुलाया जाएगा। फर्स्ट बैच देखिए नाइन थर्टी से आपको रिपोर्टिंग मिलेगा और आपका लगभग दस बजे से आप लोगों का डी वी वगैरह स्टार्ट हो जाएगा। टोटल जो स्टूडेंट अगर हम लोग देखेंगे तो बीस के आसपास एक बैच में आपको बुलाया जाएगा, मतलब फर्स्ट बैच जो है उसमें बीस स्टूडेंट बुलाया गया है। उसके बाद अगले बैच अगर देखेंगे तो ग्यारह थर्टी से आपको रिपोर्टिंग है और आपका बारह बजे से आपका डी वी स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर भी सेम चीज़ आपका बीस स्टूडेंट बुलाया जाएगा। उसके बाद थर्ड बैच पे अगर देखेंगे तो डेढ़ बजे आपका जो है रिपोर्टिंग है और दो बजे से आपका स्टार्ट हो जाएगा। और आपका फोर्थ बैच है आपका थ्री थर्टी से, यानी कि आपका टोटल मान के चलिए आपका एट्टी के आसपास स्टूडेंट को जो है टोटल स्टूडेंट एक दिन में आपका डीवी वगैरह होगा। उसके बाद नेक्स्ट डे देखिए आप थ्री जुलाई, ऐसे करके सेम आपका फॉलो किया गया है। एट्टी के आसपास स्टूडेंट को जो है एक दिन में बुलाया गया है। हो सकता है मैं यहाँ पर देखिए काउंट नहीं किया, हो सकता है एट्टी या हंड्रेड भी हो सकता है, काउंट नहीं किया, आप लोग देख लेना कि किसका कब है। अब अगर देखिए कब तक डीवी चलेगा, मैंने जैसे अगर पिछले वाला वीडियो अगर देखा है आपने, जो मैंने लिस्ट के लिए बोला था डीवी के लिए कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपका नेसेसरी है, उसमें मैंने बता दिया था कि डीवी आप लोग का लंबा चलेगा, क्योंकि देखिए कोविड का जो गाइडलाइंस है गवर्नमेंट का वो भी इनको फॉलो करना पड़ेगा और आप लोगों का लाइफ भी इनके लिए इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि कोविड के हालात में देखिए एक तो एग्जाम भी इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ आप लोगों का जो लाइफ वगैरह है, आपका सेफ्टी जो है वो भी इनके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए वो लोग ऐसा नहीं करेंगे कि एक साथ सबको डीवी के लिए बुलाएंगे, तो डीवी लंबा चलेगा। अगर लास्ट पेज पे अगर आएंगे तो भाई आप देख सकते हैं नाइन जुलाई तक चलेगा। तो मैंने आपको उसी वीडियो में कहा था, कल भी वीडियो में मैंने बताया था कि बीस से पच्चीस दिन तक चलेगा। अब ये डिपेंड करेगा जोन वाइज। मान लीजिए कि अगर किसी जोन में ज़्यादा स्टूडेंट हो तो उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा, किसी जोन में कम स्टूडेंट हो तो उसमें कम स्टूडेंट लगेगा। जैसे अगर बात करूँ नॉर्थ ईस्ट में, यहाँ पर कम स्टूडेंट होता है तो यहाँ पर मान लीजिए कि आपका एक हफ्ता या दस दिन के अंदर इनका खत्म हो जाएगा। अगर हम लोग बात करेंगे सेंट्रल जोन में या आपका नॉर्थ जोन में अगर बात करेंगे, नॉर्थ वेस्ट में बात करेंगे तो लगभग अब मान के चलिए पच्चीस से लेकर एक महीना तक इनका चलेगा। तो पूरा जुलाई मंथ इनका चले जाएगा सिर्फ और सिर्फ डीवी कराने। अब बाकी जोन का कब आएगा, देखिए अमूमन ऐसा देखा गया है, मतलब हर टाइम ऐसे देखा गया है, ईस्टर्न जोन सबसे पहले डीवी का शेड्यूल वगैरह हो गया या आपका एडमिट वगैरह हो गया, सबसे पहले ईस्टर्न जोन जो है इन्फॉर्म करते हैं। और मुझे लगता है बाकी जोन का एक हफ्ते में आ जाएगा, क्योंकि यही आपका सिनेरियो है। मतलब पिछले वीक पिछले का जो रिकॉर्ड वगैरह है पिछले एग्जाम का, ऐसा ही हुआ है कि एक वीक में बाकी जोन का भी आ जाएगा। अब देखिए ये भी आपको समझना पड़ेगा, जैसे मान लीजिए साउथ जोन में चेन्नई वगैरह हो गया, मुंबई जैसे सिटी में अभी कोविड का हालात अभी भी उतना अच्छा नहीं है, तो इसलिए हो सकता है ये लोग डिसीजन लेने में थोड़ा बहुत टाइम ले ले। तो इसके लिए भी देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जुलाई तक तो कोविड का जो भी हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कोविड का केसेस और भी कम आएगा, तो इस हिसाब से जुलाई में तो डीवी ये तो तय है। अब देखिए ईस्टर्न जोन में दो से स्टार्ट हो रहा है, अब हो सकता है कि सेंट्रल जोन में आपका पाँच से स्टार्ट होगा, ये अलग होगा, ऐसा नहीं कि एक ही दिन में होगा, हो सकता है एक ही दिन से स्टार्ट होगा, ये भी हो सकता है कि आपका एक दो दिन बाद होगा, ये आपका जोन वाइज आपका वैरी करता है। लेकिन कोई भी हो, अगर ये जुलाई मंथ में पूरा आपका डीवी वगैरह ख़त्म हो जा, जाता है तो जिस हिसाब से ये लोग काम कर रहे हैं तो मुझे लगता है उम्मीद करेंगे कि देखिए मिनिमम तो डेढ़ महीना टाइम लग जाता है रिजल्ट में, तो अगर डेढ़ महीने में अगर ये लोग रिजल्ट वगैरह दे देते हैं तब भी आप मान के चलिए कि सितंबर मिड तक आप लोग का फाइनल रिजल्ट आएगा। वो मैंने कल ही बता दिया था, कल के डेट में मैंने सब कुछ बता दिया था कि कब तक एक्सपेक्ट है। अभी तक तो देखिए जो एक्सपेक्ट किया था कि डीवी आपका जुलाई में होगा, दस के आसपास होगा, तो वही गया है, दस के आसपास ही आपका हो, होने जा रहा है, हालांकि थोड़ा पहले हो रहा है वो तो अच्छी बात है। और देखिए ये भी एक्सपेक्ट मेरा उम्मीद जो है सही जाएगा, क्योंकि देखिए बीस दिन का जो उम्मीद था वही हुआ है। अब ये भी उम्मीद करेंगे कि आप लोगों का जो फाइनल रिजल्ट है वो भी सितंबर मिड तक आ जाएगा। तो उसके लिए आगे बात करेंगे, एक दो दिन में आप लोगों का कट ऑफ का वीडियो आएगा। कट ऑफ के ऊपर काम चल रहा है तो टेंशन मत लीजिए, कट ऑफ के ऊपर आएगा। और ऑप्शन फॉर्म आने दीजिए, ऑप्शन फॉर्म जब आएगा तब मैं आपका टॉप फाइव जो डिपार्टमेंट है वो आप लोगों को मैं इन्फॉर्म कर दूंगा कि ये ये डिपार्टमेंट आपको आगे रखना है फ्यूचर प्रमोशन के लिए। फ्यूचर आपका कोई हो गया, मान लीजिए कोई दूसरा एग्जाम वगैरह का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो सब कुछ उस ऑप्शन फॉर्म में आपको बता दूंगा। तो चलिए यही अपडेट देना था। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि एस एस सी रिलेटेड कोई भी अपडेट आपको सबसे पहले मिलता रहे।